वीडियोस को search पे कैसे लाएं जिससे हमारा भी चैनल ग्रो हो और हमारी भी वीडियोस टॉप सर्चेस में आए। जी हाँ दोस्तों, मैं आज बात करने वाला हूँ कि आप कैसे अपनी वीडियोस को सर्च पे ला सकते हैं जिससे आपका भी चैनल ग्रो हो। दोस्तों, ये सवाल हर नए और छोटे यूट्यूबर के मन में रहता है कि वो ऐसा क्या करेगी जिससे उसके वीडियो सर्च पे आए और उसका भी चैनल टॉप सर्च में आ जाए और उनका भी चैनल ग्रो हो। और यदि आप भी उनमें से एक हैं जिनके मन में ये सवाल रहता है तो ये वीडियो आपके लिए है। पूरी जानकारी के लिए वीडियो अंत तक जरूर देखें। दोस्तों, मैं हूं तोषण कुशवाहा, स्वागत करता हूं आपके अपने channel B K blog and tech में। सो दोस्तों, आपका ज़्यादा समय न लेते हुए ये वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले यदि आप मेरे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें जिससे आपको हमारी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हर नए यूट्यूबर की तरह मेरे लिए भी ये सवाल काफ़ी महत्वपूर्ण था कि ऐसा क्या करें जिससे हमारी भी वीडियो टॉप सर्च पे आए, हमारा भी चैनल ग्रो हो, जैसा कि बड़े और पॉपुलर यूट्यूबर्स के साथ होता है। वो ऐसा क्या करते हैं जिससे उनकी वीडियोस टॉप सर्च पे आते हैं। जैसे ही हम अपनी YouTube में कुछ भी सर्च करते हैं तो उससे रिलेटेड हर वो वीडियो जो उससे रिलेट करती है वो सामने हमें दिख जाती है। तो ऐसा हम क्या करें जो नए यूट्यूबर्स हैं या जो अभी शुरू किए हैं या करना चाह रहे हैं, उनके लिए ये महत्वपूर्ण जानकारी है। दोस्तों, मैंने भी इस प्रॉब्लम को बहुत फेस किया है और तब जाके मुझे तजुर्बा हुआ और बहुत सी चीज़ें सीखने मिली जो मैंने अनुभव करी। वो एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ इस वीडियो में, तो अंत तक बने रहें जिससे आपको हर वो बारीक चीज़ें, छोटी से छोटी चीज़ मैं आपको बता सकूं जो आपके वीडियो वायरल करने के लिए, सर्च में लाने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और बहुत सटीक जानकारी है। दोस्तों, अक्सर आपने देखा होगा कि जैसे ही हम कुछ भी सर्च करते हैं यूट्यूब पे तो जो भी हम कीवर्ड डालते हैं या उससे रिलेटेड वीडियो जो भी होती है सर्च करते हैं तो एक लिस्ट सामने हमें दिख जाती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो कीवर्ड हमने इंसर्ट किया है उसमें जो सर्च कर रहे हैं उससे रिलेटेड वो वीडियोस बनी हुई है और उसकी वीडियो में टैग, डिस्क्रिप्शन और टाइटल भी सेम ही होता है जो अपन सर्च कर रहे होते हैं, जिसके कारण वो वीडियो टॉप सर्च में आ जाती है।
और दोस्तों, यही एक वो राज है जिसकी वजह से हमारी और आपकी नई यूट्यूबरों की वीडियोस जो होती है वो सर्चिंग में नहीं आ पाती हैं और ना ही वायरल हो पाती हैं। और ये होता है ना जानने के कारण कि हमें जानकारी नहीं होती, हमें क्या करना है, कैसे कीवर्ड रिसर्च करना है। तो वो वो सारी चीज़ें मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जिससे हम भी अपनी वीडियो सर्च पे ला सकते हैं। दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ कीवर्ड रिसर्च पे। जी हाँ दोस्तों, यदि हम कीवर्ड रिसर्च करके अपनी वीडियोस का टाइटल रखते हैं या उससे रिलेटेड टॉपिक बनाते हैं तो हंड्रेड परसेंट गारंटीड है कि आपका वीडियो सर्च पे आएगा। लेकिन उसका भी उसके पहले भी एक हमें काम करना पड़ता है जो बहुत ही ज़रूरी होता है। हमें कीवर्ड रिसर्च करना पड़ता है। कीवर्ड जो भी अपन जिस विषय पे बात कर रहे हैं या वीडियोस बनाने वाले हैं तो उसके बारे में जो अपन टाइटल रखना चाह रहे हैं या टैग डिस्क्रिप्शन जो भी उसमें रखेंगे हम, तो उसके बारे में हमें पहले उसे सर्च करना है कि उसमें ट्रैफिक कितना आ रहा है, कितने उसमें सर्चिंग है और उस कीवर्ड पे कितना कंपटीशन है। यही दो चीज़ें हैं जिससे हमारी भी वीडियो वायरल हो सकती है और सर्च में आ सकती है। दोस्तों, मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसी एप्लीकेशन के बारे में जिससे आप कोई भी कीवर्ड उसमें सर्च कर सकते हैं और उसमें देख सकते हैं कि उसमें कितना ट्रैफिक है, कितना सर्चेस आ रहे हैं उसके, कितना कंपटीशन है, और उसके हिसाब से फिर आप अपनी वीडियोस बना सकते हैं। उस पर डिपेंड करता है कि आपकी वीडियो कितनी वायरल होगी और कितना सर्च पे आएगी। दोस्तों, इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आप प्ले स्टोर से भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। चलिए, मैं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ले सकता हूं और उसमें दिखाता हूं कि कैसे आप सर्च करते हैं और कैसे क्या करते हैं, उसमें कैसे आप जानकारी प्राप्त करेंगे कि किस कीवर्ड में कितना ट्रैफिक है, कितना रिसर्च करना है, कितनी ट्रैफिक आ रही है, कितना कंपटीशन है, वो सारी चीज़ें आप उससे पता कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, ले चलता हूं मैं आपको अपनी मोबाइल स्क्रीन पर, जहां पर आपको मैं दिखाता हूं कि कैसे कीवर्ड रिसर्च करते हैं, किस टॉपिक पर कितना कंपटीशन है और कितनी ट्रैफिक आ रही है, कितना वो आपके लिए सर्चेबल होगा कि नहीं होगा, वो आप इस वीडियो में देख सकते हैं।
ये है वो एप्लीकेशन vidIQ।
यहाँ से हम सर्च करते हैं, जैसे हम यहाँ पे यही सर्च कर लेते हैं कि वीडियोस पर व्यूज़ कैसे बढ़ाएं। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका सर्चिंग वॉल्यूम ज़्यादा है और कंपटीशन इसमें लो है। अगर ये आपको वॉल्यूम भी हरे पे यहाँ दिखता है तो ठीक है, आपका वीडियो रैंक करेगा और सर्चिंग में आएगा। कंपटीशन इसमें ग्रीन में दिखा रहा है, इसलिए बहुत ही कम है कंपटीशन, इसमें ना के बराबर है। तो आप अगर इस टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं और ये कीवर्ड अपने वीडियोस पर यूज़ करते हैं, यदि आप जैसे इस इसी टॉपिक पर वीडियो बनाते हैं तो आपको सर्च वॉल्यूम तो ज़्यादा मिलेगा, लेकिन कंपटीशन बिल्कुल भी नहीं है इसमें।
दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए B K Vlog. जय हिंद।